हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज नंबर आ गया है क्रोटन का। तो क्रोटन ये बड़ा ही सुंदर पौधा है, पीला और ग्रीन गार्डन में होना ही चाहिए आपके। बहुत अच्छी सी मतलब अपनी एक अलग पहचान है इसकी, क्योंकि अगर गार्डन में है तो अलग ही चमक बनी रहती है गार्डन। तो ये मेरे काफ़ी लंबे हो गए, तो इनसे मैं कटिंग से पौधे तैयार करूँगी और बहुत सारे, और ये भी बूसी हो जाएंगे। तो मैंने इनकी थोड़ी सी हार्ड प्रूनिंग कर दी है, जो आप देख सकते हैं। जितनी भी इनकी कटिंग होगी सबसे मैं पौधे तैयार करूंगी, तो आपको भी दिखाऊंगी कि कैसे मैं करने वाली। तो एक पौधे से मुझे पाँच छः कटिंग मिल गई हैं और एक दो टहनी मैं छोड़ दूंगी, क्योंकि इन्हें ज़रूरत पड़ेगी खाना बनाने की। तो अभी मैं सारी नहीं काट रही हूँ, तो जो ज़्यादा लॉन्ग लॉन्ग टहनी हो गई है वो मैं काट दूँगी, जो इधर उधर भाग रही है। और आपको थोड़ी मिच्योर ही कटिंग लेनी है, जो मतलब ऊपर से हरी और नीचे से थोड़ी ब्राउन हो। तो इस तरह थोड़ी मोटी सी कटिंग लें, ज़्यादा बारीक बारीक कटिंग थोड़ी मुश्किल होती है चलनी। तो इसलिए मैं अपने पौधों में से, ये मेरे तीन पौधे हैं, बल्कि चार हैं मेरे पास, तो यहाँ पे मैं तीन लेके आई हूँ, एक बाहर रखा है, उसकी मैं वहीं से कटिंग करके ले गई हूँ, उसका गमला थोड़ा बड़ा है, तो इसमें से भी मुझे चार कटिंग मिल गई है। तो इस तरह करके मैं अपने तीसरे वाले पौधे की भी कटिंग कर लूँगी। और ये मेरे पास दो ढाई साल से हैं, तो अच्छे चल रहे हैं बहुत। तो अब की बार मैंने सोचा इनको थोड़ा सा बुशी बनाते हैं, क्योंकि लंबे लंबे से हो गए हैं, तो फिर ये इधर उधर गिरने लगे हैं। तो अगर घना रहेगा पौधा अच्छा सुन देखने में भी सुंदर लगेगा और हमारे पास नए पौधे भी बन जाएंगे। तो इसलिए अब की बार मैंने सोचा कि चलो इनकी कटिंग लगाते हैं। तो इसमें से मैंने बड़ी बड़ी तीन ले ली हैं और इसकी इधर उधर टहनियाँ भाग रही हैं, तो उनमें से भी मैं कटिंग ले लूँगी, तो जिससे ये थोड़ा हल्का हो जाएगा। तो लीजिए जी, ये हो गया। और सबसे पहले हमें क्या करना है, जो हमने कटिंग ली है उस पर हमें लगाना है फंगीसाइड। चाहे तो आप हल्दी पाउडर लगा सकते हैं ताकि इसमें पौधे में फंगस ना लगे। तो मैंने थोड़ा सा फंगीसाइड हाथ पे ले लिया और जहाँ जहाँ से मैंने कटिंग करी है वहाँ वहाँ ऐसे उसकी टिप पे मैं लगा दूँगी, क्योंकि यहीं से फिर इनमें गलन शुरू हो जाएगी अगर आप नहीं ये काम करेंगे। तो ये काम करना बहुत ज़रूरी है। आप हल्दी लगा सकते हैं, ठीक है, नहीं तो एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं। तो सभी पे मैं पहले ये अप्लाई कर दूंगी फंगीसाइड, बाद में मैं करूंगी। और जिसमें मैं जिन गमलों में मैं कटिंग लगाऊंगी बहुत सॉफ्ट मिट्टी है, मतलब हल्की मिट्टी है, बिल्कुल ठोस नहीं है, क्योंकि ठोस की मिट्टी में कटिंग नहीं चलती है। और उसमें भी मैंने थोड़ा सा फंगीसाइड डाल के रखा है ताकि कटिंग पे भी फंगस ना लगे। तो अब जो भी कटिंग ली है मैंने उनको लगाने का नंबर आ गया। इसके लिए मैंने लिया है एलोवेरा जेल। जो रूटिंग हार्मोन आता है तो वो मेरे पास नहीं है, वो मैं नहीं लेती हूँ। जब मैं ज़्यादा कटिंग कोशिश करती हूँ कि कभी-कभी अगर इस तरह बड़े पौधों की मैं कटिंग लगा रही हूँ तो एलोवेरा जेल को इस तरह पत्ती लें कर उसकी नीचे से कटिंग करके उसमें अच्छे से जेल बना ले थोड़ा सा। और इसकी एक्स्ट्रा पत्ती हमें हटानी है सारी नीचे नीचे की, ऊपर की पाँच पाँच सात पत्ती छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा पत्ती छोड़ देंगे तो पौधा सर्वाइव नहीं कर पाएगा। बस ऊपर की पाँच सात पत्ती छोड़नी है, बाकी सब हटा दीजिए, तो हमारी कटिंग अच्छी लगती है। तो ऐसे ही मेरे पास जितनी भी कटिंग है उनकी सबकी पत्तियां मैंने हटा ली हैं।
और पत्तियों बहुत सारी हटी हैं तो मैंने पहले तो अपनी सारी तैयार कर ली है कटिंग। अभी हमें करना क्या है, मट्टी हमारी तैयार है, दो गमलों में ही मैं सारी लगा दूँगी, क्योंकि जब ये चल जाएँगी फिर बाद में इन्हें मैं नए गमलों में शिफ्ट करूँगी। देखते हैं, जैसे दस लगाएँगे तो ज़रूरी नहीं है कि दस की दस सक्सेस हो जाएँ, तो दस में से पाँच या सात तो सक्सेस हो ही जाएँगी। तो अभी मैं क्या करना है, एक डंडी को लेके इसके अंदर ऐसा अभी आपने देखा ना मैंने कैसे किया, इस तरह आपको अच्छे से इस पर इसकी जड़ में एरोविल एलोवेरा जेल लगा लेना है और डंडी को ऐसे सीधे मट्टी में डिप कर देना है। और ये हार्ड होती है इनकी डंडी तो कोई दिक्कत नहीं है, तो आराम से ये चल जाती है। अगर आपको लगता है कि नरम है डंडी तो आप किसी ठोस लकड़ी से इसमें होल बना लीजिए और उसके बाद इसे लगा दीजिए, क्योंकि ज़्यादा प्रेशर कटिंग पर नहीं लगाना है आपको। तो मेरी ऑलमोस्ट सारी कटिंग लग गई हैं, एक या दो बची हैं, मैंने सारी दो ही गमलों में लगा दी हैं, क्योंकि इनको अभी सेमी शेड में रखना है जब तक ये इन पर नए पत्ते नहीं आ जाते। और ये एक महीना भी लग सकता है आने में, आपको रिजल्ट तो पता लग ही जाएगा पंद्रह से बीस दिन में कि इन पर न्यू ग्रोथ आ रही है। नहीं, और पत्ते जो इन पर है इनमें से भी पत्ते एक या दो ही बचेंगे, ये भी पीले होकर झड़ेंगे, क्योंकि जब कटिंग करते हैं तो पौधा एकदम तो शोक में चला जाता है। धीरे धीरे फिर जब वो खाना बनाने लगता है और उसमें रूट बनने लगते हैं तब वो अपना खाना बनाना स्टार्ट करता है, तब उसकी ग्रोथ होती है। तो इस काम में आपको सबसे ज़्यादा सब्र की ज़रूरत पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि आज कटिंग लगाई है तो कल पौधा तैयार हो गया, ऐसा नहीं होता है। थोड़ा सब्र रखिए, पेशेंस। और अब हम इसमें क्या करेंगे, वैसे तो मैंने मिट्टी में फंगिसाइड मिला दिया, लेकिन फिर भी मैं पानी में थोड़ा सा हाफ चम्मच फंगिसाइड घोल के और इसकी जड़ों में दे दूँगी, ताकि मैं बिल्कुल श्योर हो जाऊँ कि फंगस नहीं लगेगी। तो इस तरह आप कर सकते हैं, जैसे मैंने अब की बार ये बनाए हैं अपने पौधे, और इन्हें हम अब रखेंगे एक सेमी शेड में। और उसके बाद जो हमने कटिंग करी है उन पौधों को भी अब ज़रूरत पड़ेगी खाने की, क्योंकि अब हम ये मैंने यहाँ रख दिया है, यहीं रखे रहेंगे, क्योंकि ये नई ग्रोथ स्टार्ट करेंगे तो नई ग्रोथ के लिए इन्हें खाने की ज़रूरत पड़ेगी। क्योंकि अब एकदम से हमने इनके देखा ना अपना सारे काट दिया ऊपर से, तो ये ग्रोथ करेंगे तो नया खाना देना इन्हें। अब हम इन्हें देने के लिए क्या करेंगे, हम करेंगे इनकी गुड़ाई, और खाने में हम इनको क्या देंगे तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने इनके लिए क्या तैयार किया है। तो इनके लिए मैंने तैयार किया है थोड़ी सी खली, जो खल होती है ना जिससे जो पशु खाते हैं, ये खल है। और इसमें मैंने दो तीन मुट्ठी मिलाई है नीम की खली। तो ये खली है और नीम की खली है। नीम की खली से इसमें फंगस नहीं लगेगी और अच्छा मतलब कीटनाशक होती है, बढ़िया होती है पौधों के लिए।
और ये खल खाद का काम करेगी, जिससे इसे सब चीज़ मिल जाएगी, न्यूट्रिशन मिल जाएगा। तो उससे मैंने क्या करना है, रूट में देना है। ऐसा मट्टी हटाई, दो मुट्ठी डाला और मट्टी ऊपर से कर दी। और आज पानी नहीं देंगे इसको, पानी हम एक दो दिन बाद देंगे, क्योंकि मट्टी गीली है तो ये अच्छे से सेट हो जाएंगे। उसके बाद हम इसमें जब मट्टी सूख जाएगी तब पानी देंगे, क्योंकि अगर अभी इसमें इतनी नमी है, अभी हम इसमें पानी दे देंगे, क्योंकि मैंने कल ही पानी लगाया था और जो आज बिल्कुल अभी ड्राई नहीं हुआ था, तो इसलिए मैंने ऐसे ही इनमें सब में खाना दे दिया है इनको। तो आप देख सकते हैं ये जड़ दिख रही है ना, तो जड़ के बिल्कुल पास हमें इस तरह इनका खाना देना है और मट्टी कर देनी है। अब हम दूसरी साइड देंगे। तो आप इसी तरह करके अगर आप अपने पौधे की कटिंग करते हैं तो कटिंग करते ही उसको खाने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उसको इमीडिएटली ताकत की ज़रूरत है। जैसे हम थका थक जाते हैं काम करते करते तो हमें इमीडिएटली खाने की ज़रूरत है, ऐसे ही पौधे हैं। तो पौधों में आपके पास अगर वर्मी कंपोस्ट है वो दे सकते हैं आप, गोबर की खाद आपके पास है वो दे सकते हैं, सरसों की खली दे सकते हैं, थोड़ी सी चाय पत्ती को भी आप दे सकते हैं पौधों में, उससे भी अच्छा हो जाता है। आपके पास जो भी खाद अवेलेबल हो, अगर आप अपने किचन गार्डन से खाद बनाते हैं तो वो भी आप दे सकते हैं, जो आपके पास हो। और खली आजकल मार्केट में आराम से मिल जाती है, नहीं तो अगर आपके पास आसपास कोई भैंस वाले हैं उनसे आप एक कटोरी मांग के लिए, एक कटोरी बहुत दिन चल जाती है, थोड़ी थोड़ी सी लगाते हैं हाफ चम्मच के आसपास एक पौधे में। तो आप पानी में घोल के भी दे सकते हैं और ऐसे चूरा करके उसमें कुछ और मिला के भी दे सकते हैं। तो मैंने अपने पौधों का ट्रीटमेंट कर दिया है, देखते हैं इनकी ग्रोथ कैसी होगी। जब ग्रोथ होगी उसकी अपडेट भी मैं आपको दूंगी। तो आप भी अगर आपके घर में पौधे हैं तो इस तरह कर सकते हैं, क्योंकि अभी अप्रैल चल रहा है तो गार्डन में ही ज़्यादा काम चल रहा है, इसीलिए गार्डन से रिलेटेड ही व्लॉग आ रहे हैं। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। सभी को नमस्ते, राधे राधे। लीजिए जी पौधे तैयार हैं, बाय।